Hey guys, very good evening, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का गेम चेंजर्स में एक बार फिर से। एंड आई होप आज का ट्रेडिंग डे एंजॉय किया आपने। मतलब रेयरेस्ट डे, Nifty आप नेगेटिव में देख रहे हैं और Banknifty आप एंड Banknifty आपने देखा एक हज़ार पॉइंट ऊपर ट्रेड करता हुआ। सो बड़े ही टफ सिचुएशन थी, रिलायंस पूरा डिप था, मार्केट Nifty फ्लैट रह गया इस चक्कर में। आगे क्या होने वाला है बड़ा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। आ, इस वीक बड़ा सोच समझ के ट्रेड करेंगे, शांत माइंड से ट्रेड करेंगे। मेरा तो प्लान है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने वाला हूँ, ईजिली करूँगा जो भी करूँगा। सो Nifty क्लोजिंग दिया हुआ है ग्यारह हज़ार छः सौ उनहत्तर point one five. Banknifty closing दिया है चौबीस हज़ार आठ सौ बयानवे point five zero. Nifty open flat सा होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है ग्यारह छः सौ चालीस से ग्यारह सात सौ के बिटवीन। और अगर इसी लेवल के आसपास हम ओपन होते हैं, जिस लेवल के आसपास हमने आज क्लोज दिया है ग्यारह छः सौ चालीस से, तो मैं बेयरिश ही जाने वाला हूँ मार्केट पे, क्योंकि ये बहुत ही मेजर लेवल है और दो तीन अटैम्प्ट मार्केट कर चुका है ऑलरेडी इस लेवल के ऊपर जाने का, लेकिन ऑलमोस्ट नाकाम रहा है। सो मैं बियरिश ही रहूँगा मार्केट पे इस लेवल के नीचे ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस, ग्यारह हज़ार चार सौ अस्सी में मिनिमम मान के चल रहा हूँ कि ये आपको देखने के लिए मिलने वाला है। बैंक्स की बात की जाए तो बैंक्स हल्के से स्ट्रांग रहे, Nifty की अपेक्षा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रहे। तो कुछ भी कहना बैंक्स के लिए इस टाइम मेरे लिए सर्टेन नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कि पच्चीस हज़ार चार सौ से ऊपर हम जाएंगे नहीं, यही लेवल है। एंड uh, मैं तो इतना ज़्यादा बियरिश हूँ बैंक पे कि बाईस हज़ार मुझे दिखाई दे रहा है नवंबर में। मेरा प्लान है कि बाईस है कि नवंबर की सी बाई की जाए। ये आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, बाईस हज़ार आपको दिख जाएगा इस नवंबर के अंदर Banknifty. सो फोकस जो रखेंगे हम मोस्टली Banknifty की तरफ कम करके Nifty की तरफ ज़्यादा लेके चलेंगे। अगर छः सौ अस्सी के नीचे हम छः सौ चालीस, ग्यारह या छः सौ चालीस के नीचे मेंटेन करते हैं, Banknifty में अपॉर्चुनिटीज मिली डेफिनेटली वहाँ भी कैश करेंगे। सो, पहले चलते हैं आज की ट्रेड्स की तरफ कि आज क्या क्या किया हमने। डीएलएफ बेहतरीन था, मतलब लिख देते हैं जबरदस्त, जबरदस्त, आई थिंक मैंने ठीक लिखा हुआ है, जबरदस्त था, बेहतरीन एकदम, मतलब 159 के ऊपर जैसा मैंने कहा था हिट्स लगाएगा, बेहतरीन लगाएगा, गेम चेंजिंग रहेगा, वैसे परफॉर्म किया। 162, 164 सभी टारगेट्स, मतलब और पता नहीं क्या क्या टारगेट्स हिट कर दिए। जील नॉन एग्जीक्यूटेड रहा, अगेन बेरिश जोन में आ गया है। गोदरेज सीपी सभी टारगेट्स को हिट किया, बेहतरीन स्टॉक रहा। एंड ज्ञान हम ऑलरेडी बांट चुके थे, ये भी नॉन एग्जीक्यूटेड रहा। तो four out of sorry two out of four hits रहे हमारे एंड टू नॉन एग्जीक्यूटेड, तो स्कोर रहा हमारा हंड्रेड परसेंट अगेन। एंड इसके अलावा अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल से कनेक्टेड हैं, stock of the day enjoy किया होगा आपने, मैं डेली दे रहा हूं, स्टॉक ऑफ द डे क्या क्या था याद कीजिए। आईसीआईसीआई बैंक बेहतरीन, यूपीएल बेहतरीन। फिलहाल अब stock of the day available रहेगा जब गेम चेंजर्स के टेलीग्राम चैनल के मेंबर्स ब्रीच कर जाएंगे सोलह हज़ार प्लस। तो सोलह हज़ार प्लस के बाद ही स्टॉक ऑफ द डे मैं पोस्ट करने की सोच रहा हूँ। सो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा सोलह हज़ार क्रॉस करने में, फिर स्टॉक ऑफ द डे फिर से शुरू करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार Nifty के चार्ट की तरफ लेकर चलता हूँ मैं आपको। वन डे के फ्रेम्स की तरफ बियरिश कैंडल्स दोनों दिन देखने के लिए मिली हैं। सपोर्ट के नीचे ट्रेड कर रहे हैं तो अभी तक मेरे पास फिलहाल कोई स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं है कि मैं Nifty पे बुल बुलिश जाऊं। सो मैं बियरिश जा रहा हूं। एंड हल्की सी और गिरावट, मतलब छह सौ चालीस वाले लेवल की सेम कैंडल जी जो आप देख रहे हैं ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ कर रखी है, इसी लेवल के आसपास आ रही है। तो ऑलमोस्ट इस ट्रेंड लाइन के नीचे हम आना शुरू कर दिए। इसको मैं अगर एक्सटेंड कर दूंगा तो बात आगे चली जाएगी, इतनी दूर की बातें नहीं करेंगे। लेकिन ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस के नीचे अच्छी स्थिति में है हम, प्यारी सी गिरावट देखी जा सकती है। एमएसीडी बहुत अच्छा शो कर रहा है सेल सिग्नल बड़े फ्रेम्स पे, फोर आवर्स के फ्रेम पे भी बड़ा अच्छा शो कर रहा है। आरओसी भी मेरा कंटिन्यूअसली रेड कलर में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। एक्सट्रीम सपोर्ट के नीचे ट्रेड कर रहे हैं एंड ऑलमोस्ट ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस सेम लेवल अगर हम फिर से ब्रेक करते हैं, क्योंकि पिछली बार भी सेम लेवल के पास से गिरावट बड़ी स्मूथ रही है, अच्छी गिरावट देखने के लिए मिलेगी। ग्यारह हज़ार चार सौ अस्सी तक के मैं आ, मतलब अभी छोटे टारगेट्स लेके चला हूँ, बड़े टारगेट्स की बातें नहीं करूंगा। मूव दोनों तरफ के देखने के लिए आपको मिल सकते हैं मार्केट में आने वाले तीन से चार दिन में, तो हल्का हाथ रख के ट्रेड कीजिएगा भाई लोगों। कर्व बहुत प्यारा है, छोटे फ्रेम्स में जाएंगे तो बियरिश कर्व बहुत ही प्यारा है, जो सीधा सीधा आप देखेंगे सेलर्स को सपोर्ट कर रहा है। सो हल्का सा एमएसीडी बुलिश जोन में है, बहुत हल्का सा, लेकिन ऑलमोस्ट छह सौ चालीस लेवल के नीचे एक्सट्रीम सपोर्ट के नीचे हम सेल साइड ही जाना पसंद करेंगे। अभी मैं लेके चलता हूं आपको Banknifty की तरफ में। थर्टी मिनट्स के फ्रेम में बहुत अच्छा मोमेंटम पिक करने के बाद में एक बड़ा अच्छा सा रिजेक्शन दिया है। रेड कलर की कैंडल्स है, येलो कलर की कैंडल्स है रेड बॉर्डर के साथ में, तो मतलब क्लियर रिजेक्शन है। फोर आवर्स के फ्रेम की तरफ मैं अगर आपको लेके चलूं, अच्छा मोमेंटम पिक किया हुआ है, एक्सट्रीम सपोर्ट के ऊपर ट्रेड करें तो हल्की सी और जान बाकी है ऐसा कहा जा सकता है। Banknifty में ज्यादा नहीं, बहुत हल्की सी, ज्यादा मत सोच के चलिएगा, बहुत ही हल्की सी, तीन सौ से चार सौ पॉइंट मुश्किल से, मुश्किल से पच्चीस हजार दो सौ या मुश्किल से पच्चीस हजार तीन सौ, इससे ऊपर जाएंगे नहीं Banknifty में। तो ये मत सोचिएगा कि अभी छब्बीस हजार सत्ताईस हजार लगा दूं, आना बाईस हजार ही है और रुक जाइए तीन एक और दस दिन रुक जाइए, अब बाईस हजार दिखा दूंगा मैं आपको। लेकिन इतना मत सोच के चलिएगा कि इससे ऊपर चला जाएगा। मैक्सिमम मैक्स हल्का सा देखिए, ये हमारा टॉप बना हुआ है, इस टॉप को आज टच किया है हमने, हल्का सा आपको दिखाई देगा सपोर्ट के ऊपर ट्रेड करता हुआ, बंदे सोचेंगे सपोर्ट के ऊपर आ गया, एक्सट्रीम सपोर्ट के ऊपर आ गया, अभी बाय कर लो, और बस सपोर्ट के पास रिजेक्शन और जबरदस्त गिरावट। मेजर लाइन सपोर्ट ही नहीं कर रही है बुल्स को, तो ज्यादा बड़ी बात कहना मेरे लिए सही नहीं रहेगा। तो मैं बियरिश मार्केट को लेके चलूंगा Nifty बैंक को, लेकिन सही टाइम पे एग्जीक्यूशन करूंगा, जल्दीबाजी कोई नहीं करूंगा मैं।
सो चलिए आगे बढ़ते हैं, ट्रेड्स की तरफ चलते हैं। मेरी पहली ट्रेड है अदानी पोर्ट्स, अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहा है। 359 के ऊपर मैं बाय करने जा रहा हूँ इसको। मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा 363, सेकंड 365, स्टॉप लॉस मैं 355 यूज करूंगा। बहुत ही शानदार स्थिति में 357 के आसपास क्लोजिंग दिया है, फ्लैट कर पे ट्रेड कर रहा है। 921 का फ्रेश क्रॉसओवर आपको देखने के लिए मिला है, जबरदस्त वॉल्यूम है, एमएसीडी अच्छी स्थिति में, आरएसआई फ्रेश ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दे रहा है, वीवैप के ऑलमोस्ट नियर क्लोज दिया है। जैसे ही वीवैप के ऊपर एक्सट्रीम पीवेट लेवल के ऊपर हम ट्रेड करना शुरू कर देंगे, तीन सौ उनसठ के ऊपर ट्रेड करना शुरू कर देंगे, जबरदस्त हिट लगाने की पॉसिबिलिटीज है स्टॉक की। ऑलमोस्ट तीन सौ तिरसठ, तीन सौ चौंसठ तक तो जाएगा ही, क्योंकि इसका एक्सट्रीम लेवल है, एक्सट्रीम सपोर्टिव लेवल है, रेसिस्टिव लेवल है, इस लेवल को टेस्ट करेगा ही करेगा। सपोर्ट में कन्वर्ट किया, अपसाइड जाने की और पॉसिबिलिटीज है, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ अड़सठ देखा जा सकता है, लेकिन छोटी ट्रेड्स लेके चलूंगा। तीन सौ तिरसठ बेस्ट बुकिंग वैल्यू रहेगा कल का, बेस्ट बुकिंग वैल्यू जो है तीन सौ तिरसठ ही हम लेके चलेंगे। अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहा है और जबरदस्त स्टॉक रहेगा कल का अदानी पोर्ट्स। छोटे फ्रेम्स की तरफ भी अगर मैं आपको लेके चलूं, कहानी सिमिलर है, जबरदस्त वॉल्यूम है, एमएसीडी फ्रेश अपसाइड ट्रेड दिखाई दे रहा है, आरएसआई फ्रेश अपसाइड है एंड तीन सौ उनसठ के ऊपर जबरदस्त स्थिति में फिफ्टी एसएमए के ऊपर क्लोज दिया है, वीवैप के ऊपर क्लोज दिया है, अच्छी स्थिति में टॉप्स लगाएंगे, तीन सौ सत्तर तक के टॉप्स अवेलेबल हैं, लेकिन ज्यादा बड़ी बातें नहीं करेंगे, तीन सौ तिरसठ अपनी झोली में डाल के लेके जाएंगे। एंड नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है मनापुरम, मैं बाय करने जा रहा हूँ, बहुत जबरदस्त दिखाई स्थिति में दिखाई दे रहा है वन फाइव नाइन के ऊपर। मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा one sixty two, second one sixty three, stop loss one five six में यूज करने जा रहा हूँ। चलिए मनापुरम की तरफ स्विच कर लेते हैं क्योंकि वन एट वन फिफ्टी एट के आसपास क्लोजिंग है, लेकिन वॉल्यूम इतना ज्यादा जबरदस्त है एंड मतलब इतने अच्छे अच्छे सेंटिमेंट्स हैं कि मैं रोक नहीं पाया खुद को इसको बाय साइड जाने में। एक्सट्रीम पीवेट के पास क्लोज दिया तो एक सौ अट्ठावन के आसपास ओपन, एक सौ अट्ठावन से थोड़ा सा पॉजिटिव ओपन, मतलब बुलिशनेस को कंटिन्यू रखेगा, बरकरार रखेगा। एक्सट्रीम टॉप्स के पास ट्रेड कर रहे हैं, प्रीवियसली इसी लेवल के पास से हिट्स लगाए थे, एक सौ इकसठ तक के टारगेट्स लगाए थे और एक सौ बासठ, एक सौ इकसठ तक के टारगेट नॉर्मली आपको देखने के लिए कल आराम से मिल सकते हैं। थर्टी मिनट्स की फ्रेम की तरफ स्विच करूं, बहुत अच्छी स्थिति में M A C D strong bearish, strong sorry strong bullish zone में है। RSI strongly average moving average के ऊपर कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है, वॉल्यूम जबरदस्त above the moving average continuously बना, हल्का सा बुकिंग वाला वैल्यू वॉल्यूम आपको दिखाई दिया, लेकिन इसको नेग्लेक्ट करके चलेंगे क्योंकि बाकी टोटल वॉल्यूम जो है बहुत अच्छा है। तो एक सौ अट्ठावन के ऊपर एक्सट्रीम पीवट के ऊपर हम बने रहते हैं, बहुत आराम से एक सौ उनसठ, एक सौ बासठ तक के टारगेट लगाएंगे। एक सौ उनसठ मतलब एक सौ उनसठ से मैंने बाय एग्जीक्यूशन रखा हुआ है, अगर आप ऑफेंसिव जाएंगे तो एक सौ अट्ठावन से भी अच्छा एग्जीक्यूशन है, लेकिन एक सौ उनसठ बहुत प्यारा मतलब सेफ एग्जीक्यूशन है और बड़े आराम से एक सौ बासठ, एक सौ तिरसठ तक के टारगेट्स आपकी झोली में आते हुए दिखाई देंगे। एक सौ बासठ इसकी बेस्ट बुकिंग वैल्यू रहने वाला है क्योंकि हल्के से रिजेक्शन एक सौ बासठ के बाद आपको देखने के लिए मिल सकते हैं।
And Cadila health care game changing रह सकता है, स्टैंप लगा के चलूंगा इसमें मैं गेम चेंजिंग का, क्योंकि बहुत ज़्यादा बेरिशनेस शो कर रहा है। 409 के नीचे मैं सेल करने जा रहा हूँ, 405 404 मेरे टारगेट्स रहने वाले हैं, 413 में स्टॉप लॉस यूज करूंगा। 410 के आसपास कहीं क्लोजिंग है कैडिला का, लास्ट कैंडल को नेग्लेक्ट कर दीजिए, ऑलमोस्ट ब्रेकडाउन दिया है लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। 405 लेवल दिखा रहा है लेकिन 410 के 410 प्लस ही क्लोजिंग है। तो सेम प्रीवियस दरवाज बॉक्स ब्रेक करने के बाद ही आराम से बहुत प्यारा सेल एग्जीक्यूशन देखने के लिए आपको यहाँ मिला है। जब भी इस लेवल के पास से गिरावट आई है 409 के पास से, जब भी कैडिला गिरा है 411 409 के बिटवीन से, बहुत प्यारा सेल ऑफ कंटिन्यूअसली इसने दिया है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं मेरे पास। सेम लेवल के पास से आप यहाँ देख सकते हैं, सेम लेवल के पास से आप यहाँ देख सकते हैं, सेम लेवल के पास से आपको यहाँ भी देखने के लिए मिलेगा। एंड प्रीवियसली भी अगर आप कलेक्ट करेंगे तो बहुत सारे पॉइंट्स आपको सेम लेवल के पास से गिरावट के मिल जाएंगे। तो सेम आप मान के चल सकते हैं कि 409 के नीचे अच्छी गिरावट देखी जा सकती है कैडिला हेल्थ केयर में। और एक दो फ्रेम्स अगर 15 मिनट्स का फ्रेम टेस्ट करें, चेक करें तो बहुत अच्छी स्थिति में है एंड कंटिन्यूएशन रहने देखने के लिए आपको मिल सकता है। ऑलमोस्ट बॉटम मतलब 406 405 तो आपको दिखाई रहा है, लेकिन 410 के आसपास क्लोजिंग है, तो ये सेम बॉटम टेस्ट कर सकता है। तो 405 406 बहुत अच्छे बॉटम्स है, लेकिन 405 तक इजीली आपको कैडिला हेल्थ केयर मिलने वाला है। एंड जबरदस्त गेम चेंजिंग स्टॉक रहेगा 409 के नीचे अगर आपको मिलता है तो। एंड एलाइस ब्लू जबरदस्त ऑफर लेके आए आप लोगों के लिए, मिस मत कीजिएगा। बहुत जबरदस्त सेलिंग है, ऑप्शन सेल कर सकते हैं आप 6000 8000 रुपए में अगर आप एलाइस ब्लू के साथ में जा रहे हैं परलॉट इंट्राडे में। एंड मार्जिन जबरदस्त है इक्विटी का, ऑप्शंस का, ऑप्शन बाइंग में भी मार्जिन है, सेलिंग में भी जबरदस्त मार्जिन है। And silver, natural gas, crude oil बहुत सस्ते में, मतलब दो दो तीन तीन हजार रुपए में आप ट्रेड कर सकते हैं एलाइस ब्लू के साथ में। एंड सेम फंड को आप यूज कर सकते हैं इक्विटी में एज वेल एज कमोडिटीज में। एंड गेम चेंजर्स प्रीमियम के आप जबरदस्त मेंबर बन सकते हैं। और आपको तो पता ही है गेम चेंजर्स प्रीमियम कैसे परफॉर्म करता है, एक भी दिन मिस नहीं जाने देता। टू बी कंसिस्टेंट हमारा नारा है और मैं कमिटेड हूँ उसके लिए, और हम उसको करते हैं, स्टैंड करते हैं। अगर आपको यकीन नहीं होता यहाँ जाके देख लीजिए गेम चेंजर्स टी पे, कोई भी एक दिन भी ऐसा नहीं जाता कि गेम चेंजर्स प्रीमियम वाला आउट परफॉर्म ना करे। तो आप भी बन सकते हैं गेम चेंजर्स प्रीमियम के एक बेहतरीन मेंबर एंड कर सकते हैं गेम चेंज अपने फेवर में एंड सीख सकते हैं हाईली ट्रेडिंग स्किल्स हमारे साथ में। एंड अलाइस ब्लू के साथ में अकाउंट ओपन करा के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है अकाउंट ओपनिंग का, कमेंट सेक्शन में भी दिया हुआ है, आप वहां से ओपन कर सकते हैं क्विकली एंड आनंद उठा सकते हैं हाईएस्ट मार्जिन का, चीप ऑप्शन सेलिंग का, एमसीएक्स में silver, natural gas, crude oil का सस्ते रेट में। एंड सेम फंड यूज कर सकते हैं कमोडिटी के लिए एज वेल एज इक्विटी के लिए। चलते हैं फाइनल ट्रेड की तरफ। फाइनल है मेरे पास जील, पिछली बार बाय किया था, एग्जीक्यूशन नहीं दिया, सेम लेवल के पास से अगेन बियरिश जोन में शिफ्ट हो गया 181 के नीचे मैं सेल करने जा रहा हूँ, 178 176 मेरे टारगेट रहेंगे। और अगर गिरावट इंटेंसिफाई रही एक सौ इकहत्तर, एक सौ अड़सठ ऑन कार्ड जील आपको जल्दी ही दिखा सकता है। पुल बैक करके तो 190 के पास से हम, 189 के पास से बाइंग जोन में जाएंगे ही जाएंगे, बाय करेंगे। ट्रेड हमारी पुरानी हमारे पास ऑलरेडी लिखी हुई है, मैं अपडेट कर दूंगा आप लोगों के साथ में अपने टेलीग्राम चैनल पे गेम चेंजर्स पे, और अदरवाइज सेल एग्जीक्यूशन रहा तो आपके पास है ही। सो बने रहिएगा मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे। फाइनली जील को एक बार नोट डाउन कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं चार्ट पर कि क्यों स्ट्रॉन्ग जोन में, सेल जोन में जील दिखाई दे रहा है। 15 मिनट्स के फ्रेम में एक्सट्रीम डरवास बॉक्स के अंदर ट्रेड कर रहा है, one seven eighty two point seven zero के पास क्लोजिंग है, 50 एस एम ए के नीचे है, वी वैप के नीचे है, लेकिन बॉक्स जब तक ब्रेक नहीं करेंगे तब तक सेल एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे, और बॉक्स ब्रेक होगा हमारा 181 के नीचे। जबरदस्त टॉप्स लगे, जबरदस्त बॉटम्स लगेंगे। कहानी देखिए कितनी बेहतरीन है, ये 1 2 3 एंड 4। आपको क्यों नहीं लग रहा कि 4 आएगा? डेफिनेटली आएगा, 176 आएगा। अब प्रीवियसली भी सेम आता रहा है, और ये एक्यूमुलेशन होना है यहाँ पे आपकी बार, ये एक्यूमुलेशन होना, उसके बाद फर्दर डिसीजन होगा कि किधर की तरफ जाना है। तो फिलहाल 174, 175 हम इजीली रील में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। 30 मिनट्स के फ्रेम में जबरदस्त स्थिति है, मेजर ब्रेकडाउन मिल सकता है दोनों लाइंस के नीचे, तो इन दोनों लाइंस के नीचे ही, मूविंग एवरेजेस के नीचे ही मैं सेल करने जा रहा हूँ। 181 के नीचे मैं सेल करने जा रहा हूँ। एमएसीडी आरएसआई ऑलमोस्ट सभी फेवरेबल दिखाई दे रहे हैं, आरएसआई फ्रेश ब्रेकडाउन देता हुआ नीचे की तरफ झुकाव दिखाई दे रहा है। एमएसीडी भी बेरिश जोन में है, जबरदस्त स्टॉक हो सकता है जील एंड बना सकता है ट्रिपल बॉटम से भी ज्यादा बॉटम 176 के आसपास। तो रखिएगा लिस्ट में और एंजॉय कीजिएगा जील को। Thank you so much for watching. एक बार रिव्यू कर लेते हैं। अदानी पोर्ट्स बाय साइड जा रहा हूँ, मनापुरम बाय साइड जा रहा हूँ, अच्छी स्थिति में दिखाई दे रहा है। एंड कैडिला गेम चेंजिंग रहेगा। 409 के नीचे अगर रुका रहा, सस्टेन नहीं कर पाया, स्टैंड नहीं कर पाया 409 के ऊपर, डेफिनेटली 405, इवन <clears throat> 398 मैं लिख देता हूँ यहाँ पे 398 आपको देखने के लिए मिलेगा कैडिला हेल्थ केयर। एनालाइज व्यू के साथ मौका मत छोड़िएगा, मिस मत कीजिएगा गेम चेंजर्स प्रीमियम को ज्वाइन करने का। बहुत जबरदस्त फैसिलिटीज, जबरदस्त ट्रेडिंग ऐप है एलाइस ब्लू की, मौका नहीं जाने दीजिएगा। जील जैसा मैंने आपको एक्सप्लेन किया, गेम चेंजिंग रहेगा 181 के नीचे। And thank you so much for watching. Like कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। एंड uh, जैसा मैंने आपको बताया है, stock of the day facility या जो भी आप बोलते हैं एग्जीक्यूशन या फिर सिलेक्शन या watch list, stock of the day watch list available रहेगी 16,000 प्लस सब्सक्राइबर के ऊपर। तो 300 सब्सक्राइबर के लिए सिर्फ पुश करना है, पुश कीजिए एंड डेफिनेटली अवेलेबल रहूंगा मैं आप लोगों के साथ में गेम चेंजर्स टेलीग्राम पे एज वेल एज यूट्यूब पे भी। आज लाइव स्ट्रीम किया था गेम चेंजर्स प्रीमियम के लिए, सिर्फ लाइव स्ट्रीम किया था, बिल्कुल मैं आपको दिखाना चाहूंगा ये कुछ गेम चेंजर्स के, गेम चेंजर्स प्रीमियम के नज़ारे। ओहो हो, इतने बेहतरीन स्क्रीनशॉट्स डेली है अपने लोगों का, तो आपको तो पता ही है डेली मैं शेयर करता हूँ आपके साथ बेहतरीन। जब मौका जाने नहीं देते, जो भी पिक करते हैं जाने नहीं देते। ये देखिए DLF, ICICI bank, UPL, जील, सब कुछ सब कुछ भून डाला, बेहतरीन जबरदस्त, ओ माय गॉड। और ये यूट्यूब की लाइव स्ट्रीम हमारी आज की बहुत बेहतरीन रही। जिंदल स्टील एंड यूपीएल को ट्रेड किया था लाइव स्ट्रीम पे, जीबीपी आईएनआर को भी ट्रेड किया था लाइव स्ट्रीम पे, प्रॉफिटेबल रहा, बेहतरीन रहा। तो अभी सिर्फ गेम चेंजर्स प्रीमियम के लिए अवेलेबल है लाइव स्ट्रीम।
जल्दी बाकी लोगों के लिए के लिए भी अवेलेबल रहेगा। Thank you so much for watching, like comment subscribe सब कुछ कर डालिए एंड बने रहिए गेम चेंजर्स के साथ में। Thank you so much. आपका आने वाला ट्यूसडे जबरदस्त जाए।